Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 54 है। एंड दोस्तों, खेल मनोविज्ञान एवं दर्शन शास्त्र से कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, इस वीडियो में बताने वाले हूं। दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो सभी वीडियोज मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस प्राचीन दार्शनिक ने शारीरिक शिक्षा को युवाओं में चारित्रिक विशिष्ट गुण लाने का सबसे सशक्त माध्यम बताया था? तो किसने बताया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, प्लेटो ने। क्या बताया था? शारीरिक शिक्षा को युवाओं में चारित्रिक विशिष्ट गुण लाने का सशक्त माध्यम बताया था। तो यहाँ पे आपको की पॉइंट ध्यान रखना है, शारीरिक शिक्षा को युवाओं में चारित्रिक विशेष गुण लाने का इन्होंने प्रयास किया था। और प्लेटो दोस्तों यूनान के प्रसिद्ध दार्शनिक थे, वो महान दार्शनिक सुकरात का शिष्य थे और तथा अरस्तु का गुरु थे। दोस्तों, सुकरात लाइन से याद कर लीजिए, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, यानी सुकरात, सुकरात के शिष्य प्लेटो और प्लेटो के शिष्य अरस्तु। ठीक है, कभी-कभी आपको सीक्वेंस में देता है कि इसको जोड़े में बनाओ या लगातार बनाओ, क्रमबद्ध बनाओ, तो क्या है? सुकरात, प्लेटो, अरस्तु। ठीक है, प्लेटो कहाँ के थे? यूनान के थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय खेल मनोविज्ञान सोसाइटी यानी कि international society of sports psychology ISSP के पहले अध्यक्ष थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, एफ एंटोनेली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क रहता है, यह कथन किसका है? जैसा कि ये कथन आप सबको पता होगा, अरस्तु का है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपयुक्त शरीर में उपयुक्त मन का होना इस संसार में सुख की स्थिति का संक्षिप्त परंतु पूर्ण वर्णन है। इस कथन को किसने कहा है? तो इस कथन को कहा है जॉन लॉक ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्शवाद दर्शन का मुख्य उद्देश्य तलाशना है। यानी कि आदर्शवाद दर्शन का मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी किसकी तलाश करता है? तो यह सत्यम सुंदर, सत्य, सुंदरता और अच्छाई को तलाशता है। ठीक है, यानी दोस्तों आदर्शवाद दर्शन का मुख्य उद्देश्य है सत्य, सुंदरता और अच्छाई तलाशना। दार्शनिक सिद्धांत के रूप में आदर्शवाद वस्तु की अपेक्षा विचारों, भावों तथा आदर्श के महत्व को स्वीकार करके प्रकृति की अपेक्षा मानव तथा उसके एवं आध्यात्मिक मूल्यों को जीवन का लक्ष्य स्वीकार करता है, जिससे विभिन्नता में एकता का ज्ञान होता है, यानी ईश्वर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान को आत्मा, मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, किसने कहा? तो इसको कहा है अरस्तु ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्राचीन यूनानी दार्शनिक ने शारीरिक शिक्षा को युवाओं में नैतिक निपुणता लाने का साधन माना है? तो दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन को मैं एक बार बता चुकी हूँ, फर्स्ट क्वेश्चन ही है, इसमें घुमा के पूछा है, उसमें चारित्रिक निपुणता बोला था, यहाँ पे नैतिक निपुणता बोला है। ठीक है, यानी कि किसी भी तरीके से आपके चरित्र और नैतिक का बात आए, निपुणता का बात आए, तो यहाँ पे होगा प्लेटो। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान निम्न में से किसका अध्ययन है? संज्ञा यानी चेतना का, मन का, व्यवहार का, कि व्यवहार तथा मानसिक प्रक्रिया का। दोस्तों यहाँ पे व्यवहार तथा मानसिक प्रक्रिया न दिया होता तो ओनली व्यवहार सही हो जाता, यहाँ पे व्यवहार तथा मानसिक प्रक्रिया दिया है तो यहाँ पे व्यवहार तथा मानसिक प्रक्रिया सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का विकास किसके तहत होता है? आदर्शवाद की प्रकृतिवाद की व्यवहारवाद की मानववाद। दोस्तों शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का विकास जो है आदर्शवाद यानी आइडियलिज्म के तहत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्शवाद आइडियलिज्म जो है किस पर आधारित है? सोचने पर कि व्यवहार पर कि मन पर किस विचारों पर? दोस्तों आइडिया मतलब क्या होता है? विचार। ठीक है, तो आइडियलिज्म यानी आदर्शवाद किस पर आधारित है? विचारों पर। ठीक है, विचारों पर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, विचारों पर आधारित है, यानी मस्तिष्क में विचार उत्पन्न होते हैं तथा यह सभी क्रियाकलापों का केंद्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन शास्त्री जिन्हें आदर्शवाद का जन्मदाता कहा जाता है, आदर्शवाद का जन्मदाता कौन है बेटा? तो यहाँ पे है option number C Plato. Plato आदर्शवाद के जन्मदाता हैं। यूनानी के दार्शनिक थे जिन्हें आदर्शवाद का जन्मदाता कहा जाता है। ये सुकरात के शिष्य तथा अरस्तु के गुरु थे। ठीक है, ये रिपब्लिक, the laws, the statements आदि इनकी प्रमुख रचनाएं भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षकों को छात्रों के अनुकरणीय व्यक्ति के रूप में शिक्षा का कौन सा दर्शन परिभाषित करता है? तो दोस्तों आप यहाँ पे सही आंसर टिक कर दिए होंगे। शिक्षकों को छात्रों के अनुकरणीय व्यक्ति के रूप में कौन सा दर्शन परिभाषित करता है? तो आदर्शवाद, आइडियलिज्म। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकृतिवाद आधारित है, तो किस पे आधारित है? यह प्रकृति पर आधारित है। प्रकृतिवाद यानी नेचुरलिज्म, नेचुरलिज्म यानी प्रकृतिवाद पाश्चात्य दार्शनिक चिंतन की वह विचारधारा है जो प्रकृति को मूल तत्व मानती है, प्रकृति को इस ब्रह्मांड का कर्ता एवं उपादान यानी कारण मानती है। यह वह विचार या मानता है जिसके अंतर्गत विश्व में केवल प्राकृतिक नियम ही कार्य करते हैं, न कि कोई अप्राकृतिक या आध्यात्मिक नियम, अर्थात प्राकृतिक संसार के परे कुछ भी नहीं है। प्रकृतिवादी आत्मा, परमात्मा, स्पष्ट प्रयोजन आदि की सत्ता में विश्वास नहीं करते। नेक्स्ट है, प्रकृतिवाद के जनक हैं, तो कौन है? प्लेट रूसो। कौन है? रूसो। प्रकृतिवाद के जनक कौन है? रूसो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूसो को जनक के रूप में उद्धृत किया जाता है, किसके जनक के रूप में? तो प्रकृतिवाद, यानी रूसो को प्रकृतिवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। सर्वप्रथम रूसो ने ही अवगत कराया कि प्रकृति का तात्पर्य उस विशेष गुण से है जो मानव जीवन को विकास एवं उन्नति की ओर ले जाने में सहायक होते हैं। रूसो ने प्रकृति की ओर लौटने की उद्घोषणा करते हुए बच्चे की प्राकृतिक गुणों को सुरक्षित रखने हेतु शिक्षा की योजना बनाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शारीरिक पुष्टि का एक घटक नहीं है? यानी शारीरिक पुष्टि, पुष्टि यानी फिजिकल फिटनेस का इसमें से कौन घटक नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे भी आप सही आंसर टिक कर दिए होंगे, जैसे कि मांसपेशी सहन शक्ति, लचकता, प्रतिक्रिया, ये तीनों आपके फिजिकल फिटनेस के घटक हैं, बट सहकारिता इससे कोई रिलेटेड नहीं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक पुष्टि का अंग है, यानी फिजिकल फिटनेस का इसमें कौन सा अंग है बेटा? तो यहाँ पे शक्ति, लचक, गति, उपयुक्त सभी, यहाँ पे तीनों आपके फिजिकल फिटनेस का अंग है।
नेक्स्ट है, व्यवहार का कोई भी रूप किसका उद्देश्य, यानी व्यवहार का कोई भी रूप जिसका उद्देश्य अन्य जीव को नुकसान पहुंचाने या घायल करने का लक्ष्य है, किसके रूप में जाना जाता है ऐसा व्यवहार दोस्तों? आक्रामकता के रूप में, ठीक है, एग्रेशन के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्लीलैंड द्वारा विकसित मानव व्यवहार विधि में प्रयुक्त संक्षिप्त रूप ए, संक्षिप्त रूप N A C H, N A C H किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों यह प्रयोग किया जाता है drive to achieve, option number A correct हो जाएगा, ड्राइव टू अचीव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह किसका मानना है कि उपलब्धि, संबंध तथा शक्ति ये तीन अभिप्रेरणा की व्याख्या करने हेतु महत्वपूर्ण आवश्यकताएं हैं? तो इसको माना, इस, ये किसका मानना है? मैक्लीलैंड का, ठीक है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और नेक्स्ट सीरीज में चलता रहेगा इसी तरह प्रश्नों की श्रृंखला। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली बेसिस पे वीडियो वॉच करते रहिए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।